हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करूंगा आपसे 2024 के बेस्ट फ्लेक्सी कैप फंड्स के बारे में। जी हाँ, तीन फ्लेक्सी कैप फंड्स के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आखिर अगर आपको फ्लेक्सी कैप फंड्स में इन्वेस्ट करना है तो तीन बेस्ट फंड आपके लिए कौन से रहने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हम समझ लेते हैं कि ये आखिर फ्लेक्सी कैप फंड्स होते क्या हैं। देखिए, Flexicap Mutual Funds की बात करेंगे तो वो ऐसे म्यूचुअल फंड्स की स्कीम होती हैं जो इन्वेस्ट करने में अलग-अलग मार्केट कैपिटलाइजेशन में फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती हैं। इन फंड्स को ये फ्रीडम होता है कि वो अलग-अलग मार्केट सेगमेंट्स में, जैसे कि स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप कंपनीज के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकें। Flexicap Mutual Funds का खास फीचर ये है कि इनका फिक्स्ड एलोकेशन किसी स्पेसिफिक मार्केट कैपिटलाइजेशन कैटेगरी में नहीं होता, बल्कि फंड मैनेजर को मार्केट कंडीशन, इकोनॉमिक ट्रेंड्स और मार्केट के आउटलुक के बेसिस पर पोर्टफोलियो कंपोजिशन एडजस्ट करने की फ्लेक्सिबिलिटी होती है। इस फंड को मार्केट के अलग-अलग सेगमेंट्स में मौजूद अपॉर्चुनिटीज़ का फायदा उठाने का मौका मिलता है। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर तीन फंड्स कौन से रहने वाले हैं 2024 के लिए। तो इन फंड्स की डिटेल चेक करने के लिए मैं आपको एंजल वन के मोबाइल एप्लीकेशन पर लेकर आया हूं फ्रेंड्स, और इसके होम पेज पर आप देखेंगे आपको म्यूचुअल फंड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे आप म्यूचुअल फंड्स के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर म्यूचुअल फंड से रिलेटेड सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। एक पूरा सेगमेंट आपको म्यूचुअल फंड से रिलेटेड ही देखने को मिल जाता है। ऊपर आप देखेंगे आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। जो भी फंड आप सर्च करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सर्च करके उसकी डिटेल को चेक कर सकते हैं। तो जो पहला फंड हमारा रहने वाला है वो है H D F C flexi cap fund. जी हाँ, H D F C flexi cap fund जैसे आप टाइप करेंगे ऊपर आपको H D F C flexi cap fund की डिटेल देखने को मिल जाएगी। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और इसको ओपन कर लेंगे। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे उसकी पूरी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। पिछले कुछ सालों में कितने परसेंट रिटर्न्स इसने निकाल कर दिए वो ग्राफ के थ्रू आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब जैसे कि आप देख रहे हैं पिछले तीन साल में एनुअली इसने 26.8% के शानदार रिटर्न्स निकाल कर दिए हैं। फाइव इयर्स की बात करें तो फाइव इयर्स में भी आप देखिए एनुअली 20% के आसपास के रिटर्न्स इसने निकाल कर दिए हैं। ऑल टाइम की बात करें तो जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है, जब से अभी तक 16.77% के रिटर्न्स इसने एनुअली अपने इन्वेस्टर्स को निकाल कर दिए हैं। कुछ बेसिक डिटेल्स अगर इस फंड की हम चेक करें तो यहाँ पर आप देखिए इसका अगर ए यू एम चेक करें, यानी कि अगर फंड साइज आप चेक करेंगे पैंतालीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का फंड साइज दिखाई देता है। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो 0.89% का एक्सपेंस रेशियो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको रिस्क एंड रेटिंग्स भी देखने को मिल जाती है और साथ में होल्डिंग बाय सेक्टर आप देख सकते हैं और टॉप होल्डिंग्स भी देख सकते हैं कि किस शेयर में इस फंड ने कितनी इन्वेस्टमेंट अपनी कर रखी है। तो ये सारी डिटेल्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो पहला फंड था हमारा H D F C flexi cap fund. अब बात करते हैं अपने सेकंड फंड की।
तो सेकंड फंड है friends Parag Parikh flexi cap fund. जी हाँ, इस फंड की अगर बात करें तो इसने भी पिछले कुछ पीरियड में शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को निकाल कर दिए हैं। अब देखिए पिछले तीन साल के अगर आप रिटर्न्स देखेंगे तो एनुअली इसने 23.86% एनुअली रिटर्न्स पिछले तीन साल में निकाल कर दिए हैं। फाइव इयर्स की बात करें तो पिछले पाँच साल में आप देखिए एनुअली 24% से ज़्यादा के रिटर्न्स इसने इन्वेस्टर्स को निकाल कर दिए हैं। और ऑल टाइम रिटर्न्स की अगर बात करेंगे तो वो भी आपको 20% से ज़्यादा एनुअली यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो हर टाइम पीरियड पर आप यहाँ पर देख रहे हैं शानदार रिटर्न्स इसने अपने इन्वेस्टर्स को निकाल कर दिए हैं। एनएवी की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए 70 के आसपास आपको करंट एनएवी इस फंड का देखने को मिल जाता है। कुछ और डिटेल्स के ऊपर नजर डालें तो आप यहाँ पर देखिए फंड साइज बावन हजार करोड़ से ज्यादा का फंड साइज है। एक बहुत बड़ा फंड साइज आपको इस फंड का देखने को मिल जाता है। और साथ में एक्सपेंस रेशो भी अगर आप देखेंगे तो सिर्फ 0.6% का एक्सपेंस रेशो भी हमें इस फंड से रिलेटेड देखने को मिल जाता है। तो शानदार रिटर्न इसने पिछले कुछ सालों में अपने इन्वेस्टर्स को निकाल कर दिए हैं। साथ में आप एनएवी या एक्सपेंस रेशो के ऊपर नजर डालें तो वो भी आपको डिसेंट यहाँ पर दिखाई देती हैं। तो ये दो फंड्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। अब बात करते हैं अपने फाइनल फंड की, यानी कि तीसरे फंड के बारे में। तो हमारा तीसरा फंड है friends quant flexi cap fund. जी हाँ, इस फंड की अगर बात करें तो इन तीनों ही फंड्स में सबसे ज़्यादा रिटर्न्स इसी ने निकाल कर दिए हैं। पिछले तीन साल के रिटर्न्स आप यहाँ पर चेक कीजिए, एनुअली 33.49% के रिटर्न्स इसने निकाल कर दिए हैं। फाइव इयर्स के रिटर्न्स की बात करेंगे तो एनुअली 29% के रिटर्न्स इसने पिछले पाँच साल में निकाल कर दिए हैं। ऑल टाइम रिटर्न्स की बात करें तो देखिए ऑल टाइम रिटर्न्स में भी 20% ज़्यादा रिटर्न्स एनुअली ये अपने इन्वेस्टर्स को निकाल कर दे रहा है। करंट एनएवी की बात करें 92.65 के आसपास आपको करंट एनएवी इसकी देखने को मिल जाती है। कुछ और डिटेल्स के ऊपर नजर डालें तो यहाँ पर आप देखिए फंड साइज उनतीस करोड़ के आसपास का हमें देखने को मिल जाता है। हालांकि देखिए फंड साइज के ऊपर नजर डालेंगे तो जो दो फंड हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किए हैं उनके मुकाबले में फंड साइज यहाँ पर थोड़ा कम जरूर दिखाई दे रहा है, लेकिन इस फंड ने लगातार पिछले कुछ सालों में परफॉर्मेंस के बेसिस पर इन्वेस्टर्स का ध्यान अपनी ओर खींचा है। एक्सपेंस रेशियो के ऊपर नजर डालें 0.77% के एक्सपेंस रेशियो के साथ ये हमें फंड देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से ये तीन फ्लेक्सी के फंड मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं फ्रेंड्स, जिन्होंने पिछले कुछ सालों में शानदार रिटर्न्स निकाल कर दिए हैं और 2024 के लिए भी ये बेस्ट फ्लेक्सी के फंड्स आपके लिए हो सकते हैं। देखिए फाइनल डिसीजन तो आप ही को लेना है, कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप खुद की भी रिसर्च जरूर कीजिएगा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, जब तक के लिए गुड बाय।